Hello guys, welcome to Technical Minds. कैसे हैं आप सब लोग? तो गाइस जैसे कि हम JDBC सीरीज फॉलो कर रहे हैं, ठीक है, तो इससे पहले मैंने तीन वीडियोस बनाई हैं, वहाँ पे वहाँ पे मैंने सब कुछ बताया, JDBC का बेसिक भी है और वहाँ पे कनेक्शन कैसे क्रिएट करते हैं और क्या क्या स्टेप फॉलो करने होते हैं। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे तो प्लीज़ उनको जाकर ज़रूर देखिए, ठीक है। और आज की वीडियो में हम क्या करने वाले हैं, आज की वीडियो में हम टेबल क्रिएट करेंगे अपने जावा के कोड के थ्रू, कि जावा के कोड से हम अपने डेटाबेस में टेबल्स कैसे क्रिएट करते हैं। तो अब देखो, इससे जस्ट पहली वाली वीडियो में मैंने आपको कनेक्शन बनाना बताया था। मैं एक बार फिर से समझा देता हूँ उस वाले कोड को कि कनेक्शन क्रिएट आखिर कैसे करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे पैकेज बनाया डेटाबेस का, ये तो ये मैं नेटबीन्स में बना रहा हूँ इसलिए मैंने इन सब का यूज़ किया था, ठीक है। मोस्टली चीज़ आती है हमारे यहाँ पे कनेक्शन क्लास के और स्टेटमेंट का। मैंने एक एक वेरिएबल लिया यहाँ पे और मैंने अपनी जो क्लास है मेरी कनेक्शन क्लास, उसका मैंने यहाँ पे कंस्ट्रक्टर बनाया। ट्राई कैच के अंदर मैंने यूज़ किया अपना कनेक्शन का कोड। सबसे पहले मैंने यहाँ पे अपना ड्राइवर का लोड कराया क्लास डॉट फोर नेम से, और उसको मैंने ड्राइवर मैनेजर के थ्रू गेट कनेक्शन यहाँ पे बिल्ड किया अपने JDBC का, जो मेरा MySQL है सॉरी। और उसके बाद मैंने यहाँ पे एक स्टेटमेंट बनाई और यहाँ पे चेक किया कनेक्शन क्रिएट हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है। तो इतना सा सिंपल सा काम था। अगर कनेक्शन क्रिएट हो गया तो आपका प्रिंट हो जाएगा यहाँ पे कनेक्ट कनेक्ट, और अगर नहीं हुआ तो नोट कनेक्ट, ठीक है। आज की वीडियो में देखने वाले हैं कि हम टेबल कैसे क्रिएट करते हैं। सबसे पहले हम एक क्लास बनाते हैं, डेटाबेस के अंदर में जाते हैं और वहाँ पे न्यू पे गए, न्यू पे जावा क्लास पे मैंने यहाँ पे क्लिक किया। तो गाइस मैं सिंपल सा इसका नाम देता हूँ क्रिएट क्लास, और मैंने यहाँ पे इसको एंटर किया। सिंपल सा आपको हमें यहाँ पे एक क्लास इंपोर्ट करानी पड़ेगी, import Java dot S Q L dot star. आप Java dot Java Java X dot S Q L भी इंपोर्ट करा सकते हैं, बट हम यहाँ पे स्विंग का यूज़ नहीं कर रहे हैं इसलिए हम वो नहीं कराएंगे, ठीक है। मैंने आपको सब कुछ बेसिक इसका इंपोर्ट वगैरह क्या चीज़ करानी होती है वो पहली वाली वीडियो बनाया, उसको ज़रूर जाकर देखिए, ठीक है। और सबसे पहले हम जो काम करेंगे अपना कंस्ट्रक्टर के अंदर करेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पे कंस्ट्रक्टर क्रिएट कर लेता हूँ और उसके बाद मेरे को जो भी कनेक्शन का काम करना होता है वो ट्राई कैच के अंदर करना होता है, ठीक है। तो ये मस्ट है लगाना। एक्सेप्शन क्रिएट होगी मेरी यहाँ पे, तो एक्सेप्शन को मैं फैच करा लूँगा E dot print stack trace से मैंने उसको फैच करा लिया, ठीक है। और अब देखो मेरे को सिंपल सा यहाँ पे टेबल क्रिएट कैसे करानी है। सबसे पहले मेरे को यहाँ पे कनेक्शन बिल्ड कराना है। तो कनेक्शन क्लास जो मैंने बनाई थी उसके अंदर कुछ मेथड्स थे, उनको मैं यूज़ कर सकता हूँ अब अपने इस वाले क्लास में, क्योंकि मैंने यहाँ पे डेटाबेस पैकेज का यूज़ किया है और इसी वाले पैकेज के अंदर मेरे यहाँ पे दोनों क्लास हैं, तो दोनों क्लास के मेथड पब्लिक मेथड्स हैं, वो मैं एक दूसरी क्लास के अंदर यूज़ कर सकता हूँ, ठीक है। मेरे को क्वेरी चलानी है स्टेटमेंट के थ्रू, मैंने यहाँ पे इसका वेरिएबल स्टेटमेंट क्लास का यहाँ पे लेकर उसके अंदर रेफरेंस रख रखा है। अब सिंपल से जाऊँगा मैं यहाँ पे, देखो कनेक्शन क्लास का पहले मैं यहाँ पे वो बना लेता हूँ ऑब्जेक्ट, ठीक है। कनेक्शन क्लास ओबीजे नाम का मैंने ऑब्जेक्ट ले लिया यहाँ पे, न्यू कनेक्शन क्लास, ठीक है।
अब गाइस मेरे यहाँ पे कनेक्शन क्लास का ऑब्जेक्ट तो बन चुका है। सिंपल सी मेरे को यहाँ पे अपनी क्वेरी लिखनी है। मैंने क्वेरी ले ली स्ट्रिंग एस इक्वल टू और क्वेरी लिखते हैं डबल कोट में। अब क्वेरी कैसे लिखते हैं, हमारी जो क्वेरी होती है टेबल क्रिएट करने की, वो सिंपल लिखनी है create C R E eight create table. Table का नाम जैसे कि मैं यहाँ पे स्टूडेंट दे देता हूँ वहाँ पे, ठीक है, टेबल स्टूडेंट, और उसके हमको एट्रीब्यूट देने हैं एस आई डी, वो लेनी है हमको इंट में, और प्राइमरी की देनी है उसको, ठीक है। और नेक्स्ट लेना है हमको स्टूडेंट का नेम, वैरकैर, साइज दे दिया हमने उसका बीस, नोट नल दे देते हैं हम इसको। और उसके बाद देने हैं हमको सिटी, इसका भी हम वैरकैर ले लेते हैं टाइप, और देनी है हमको एज। बस हमको इतने देने हैं एट्रीब्यूट। हमको सिंपल नेक्स्ट लाइन में आना है। ये एक एग्जाम्पल के थ्रू है, आप यहाँ पे कितने भी एट्रीब्यूट ले सकते हैं, ठीक है। अब गाइस देखो मेरे को यहाँ पे अपनी क्वेरी को फायर कराने के लिए सिंपल अपना कनेक्शन क्लास को ऑब्जेक्ट का यूज करना पड़ेगा। OBJ dot statement S T M जो मैंने वेरिएबल था स्टेटमेंट डॉट एग्जीक्यूट मेरे को करानी है यहाँ पे क्वेरी, ठीक है। मेन बना लेते हैं, public void main string A R G S, ठीक है। और अब जो मेरी क्रिएट क्लास थी मेरे को उसका कंस्ट्रक्टर जो बाय डिफ़ॉल्ट है बना हुआ हमारा, ये जो हमने बनाया है, इसको सिंपल सा कॉल करा लेना है हमको यहाँ पे, और इसको सेव करते हैं और अब इसको हम रन कराते हैं। जो हमने यहाँ पे टेबल्स का नाम दिया है वो टेबल्स हमारे डेटाबेस में क्रिएट हो जानी चाहिए इस क्लास के रन होते ही, क्योंकि जब क्लास रन हो रही है हमारी कंपाइलर इसको रन कर रहा है, सिंपल सा मेन मेथड पे जाएगा। मेन मेथड पे जाने के बाद वो सिंपल सा ये वाला मेथड कॉल करेगा और ये मेथड ऑटोमेटिक कॉल हो जाएगा। यहाँ से कॉल होने के बाद ये सब कोड ऑटोमेटिक चल जाएगा, हमको कुछ भी करने की अब ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ पे देखो कुछ एरर दे रहा है, हमको यहाँ पे एग्जीक्यूट अपडेट लिखना है, ना कि एग्जीक्यूट क्वेरी, क्योंकि हम जो है एग्जीक्यूट अपडेट का मतलब होता है हम जो अपना डेटा है वो अपडेट करा रहे हैं अपने टेबल में, वहाँ से कोई वहाँ से कोई हम डेटा फैच नहीं करा रहे थे, इसलिए मैंने वहाँ पे एग्जीक्यूट क्वेरी लिखा था। तो आपको एग्जीक्यूट क्वेरी नहीं लिखना, वहाँ पे एग्जीक्यूट आपको अपडेट लिखना है। और अपडेट लिखने के बाद हम इसको सिंपल रन कराएंगे। एग्जीक्यूट क्वेरी और एग्जीक्यूट अपडेट में मैंने डिफरेंस पहले वाली वीडियो में बताया, उसका बेसिक जो होता है आप उसको जाकर देखिए, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे सिंपल से जब हमने इसको रन किया तो कनेक्टेड लिखा हुआ आ गया। और अब मैं देखो डेटाबेस में जाकर यहाँ पे शो कराता हूँ आपको। सो टेबल्स में यहाँ पे मैंने डेटाबेस JDBC सेलेक्ट कर रखा, आप यहाँ से देख देख सकते हैं यूज JDBC। अब जैसे मैंने इसको यहाँ पे एंटर किया शो टेबल्स पे, तो हमारी जो भी टेबल्स थी वो यहाँ पे शो कर चुके हैं। स्टूडेंट टेबल हमने बनाई थी, एक बार इसका डिस्क्रिप्शन भी चेक कर लेते हैं, ठीक है। अभी देखो हमने जो जो यहाँ पे लिए थे एस आई डी एट्रीब्यूट, जो भी फील्ड हमने यहाँ पे लिए थे एस आई डी इंटीजर ली थी, प्राइमरी की बनाया था, एस नेम बैर करता, सिटी बैर करता, एज भी इंटीजर थी हमारी। तो हमारी यहाँ पे टेबल पूरी क्रिएट हो चुकी है। तो क्रिएट करने का कोड मैंने आपको यहाँ पे समझा दिया पूरा अच्छे से। अब इसमें डेटा कैसे इंसर्ट कराते हैं विद अपने JDBC सॉरी Java के कोड के थ्रू। जो डेटा इंसर्ट कराएंगे वो बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में देखने वाले हैं, ठीक है। और फिर वहाँ से उसको अपडेट कैसे करते हैं, डिलीट कैसे करते हैं, वो सभी मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो प्लीज़ बने रहिए पूरी सीरीज के साथ। कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी एरर आई है, कुछ समझ में नहीं आया, कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं आप मेरे को, और कोई भी क्वेश्चन है इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। तो इस वीडियो में बहुत बहुत धन्यवाद।